हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class six to twelfth. मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का कोई सा भी सब्सक्रिप्शन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ एंड हम मिलकर के सीख रहे थे हमारे चैप्टर्स के हर एक छोटे बड़े कॉन्सेप्ट्स को। साथ ही साथ हमने देखा वन शॉट रिवीजन माध्यम से कि एक टॉपिक दूसरे के साथ में कैसे कोरिलेट करते हैं, क्या डिफरेंसेस हैं उनमें, क्या सिमिलैरिटीज हैं। एंड उसके बाद हमने कवर किया हमारे एनसीईआरटी सॉल्यूशन को, मतलब एनसीईआरटी के जितने एक्सरसाइज क्वेश्चन है उसको भी खत्म कर लिया है। साथ ही साथ जो एमसीक्यूज क्वेश्चंस थे उस चैप्टर से रिलेटेड उसको भी खत्म किया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे, प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस देखे, इन सब कुछ को खत्म करते हुए आ रहे हैं, सीखते हुए आ रहे हैं। अब बारी आ चुकी है हमारी कि हम वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस को देखें, मतलब मूल्य परक जो प्रश्न होते हैं उनकी बात करें। चैप्टर नंबर हमारा 12 ध्वनि sound चैप्टर से, ठीक है। इसमें एक्चुअली जो मूल्य परक क्वेश्चन होते हैं ये हमारे क्वेश्चन पेपर में अभी के समय में बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा भाई इंपॉर्टेंट हुए हैं, क्योंकि यहां पर आपकी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस नहीं है। यहां पर एक केस दी जाती है, उसको आपको रीड करना होता है, उसके आधार पे कुछ प्रश्न दिए जाते हैं जिनका आंसर आपको लिखना होता है। मतलब जो पुरानी टेक्नोलॉजी रही, पुराना मेथड रहा एग्जामिनेशन का कि भाई जो कुछ भी आपने रटा रटाया गए एग्जाम में आपने उसको लिखा, अच्छे मार्क्स आ गए। अब एक व्यक्ति कोई साल भर से बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहा हो, मेहनत कर रहा हो, लगा हो, उसके भी उतने ही मार्क्स, और दूसरा व्यक्ति जो कल रात को बैठा और सब कुछ बिल्कुल रट डाला, घोंट डाला, कल जाकर के वही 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 लिख करके आ गया, उसके भी उतने ही मार्क्स। तो दोनों में क्या डिफरेंस है भाई? तो एक जो व्यक्ति है जिसने साल भर पढ़ा है उसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे, उसने समझा होगा, और जिसने रटा वो तो सर या एक दिन का था, कल पढ़ा आज पेपर में लिखा और शाम तक सब गायब। तो इसलिए ये बारी आती है कि अगर हम ऐसे वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस पूछें तो यहां पर जब केसेस दी जाती हैं तो अगर आपने उस कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना सीखा होगा तभी इसके आंसर्स आप कर सकते हैं। आई होप कि आप इस पैटर्न को समझ चुके हैं एंड हम शुरू कर लेते हैं हमारे पहले क्वेश्चन को, जहां पे एक पैसेज मिलने वाला और उसके साथ में तीन क्वेश्चंस हमको देखने को मिलेंगे एंड दो क्वेश्चन हम खुद फ्रेम करेंगे उसमें, क्योंकि इसकी बहुत ज्यादा ही अभी के समय में डिमांड कह सकते हैं, या फिर ये भी समझ सकते हैं कि भाई ये क्वेश्चंस पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हाई है। ठीक है, आइए जरा देखते हैं हम क्वेश्चंस को।
सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि राजेश और राघव ने प्लास्टिक के कप के अंदर से तार डालकर एक खिलौना टेलीफोन बनाया। बहुत बार करा होगा भाई, बहुत सारे इस तरीके के खिलौनों से खेला होगा आपने। क्या किया था इन्होंने, जरा देखिए। एक प्लास्टिक का कप लिया, ठीक है, ऐसा आप करके देख सकते हैं, यह बहुत मजेदार सा, बहुत इंटरेस्टिंग सा भी है। एक ऐसा कप जो चाय वाला जो कप आता है ना, उस तरीके की बात करें, एक कप ये ले लीजिए और एक दूसरा कप इधर के साइड लगा दीजिए। इन दोनों कप के अंदर से क्या किया भाई, एक तार डाल दिया, ठीक है। तो एक तार इन दोनों के अंदर से ऐसा डाल देते हैं। अब क्या किया भाई, तार को ऐसा होल करके अंदर डाला। अब क्या किया, तो एक तरफ से यहां से अगर बोला जाएगा तो दूसरी तरफ यहां से सुना जा सकता है। एक तरफ से बोला जा रहा है तो दूसरी तरफ से सुना जा सकता है, मतलब ध्वनि इसके जरिए संचरित होती हुई एक जगह से दूसरी जगह जा रही है, यही ना। देखिए, राघव कप के अंदर मृदु आवाज में बोलता है और राजेश दूसरे छोर पर लगे कप को कान में लगाकर सुन लेता है। इसने क्या किया, दूसरे छोर पर कान में लगाया और सुन लिया। अब राजेश तार को उंगली से खींचता है और राघव उसकी ध्वनि सुन लेता है। मतलब क्या समझ में आया? एक बार तो ये हुआ। अब ये जो तार लगा है ना, उसको ऐसे उंगली से पकड़ के खींच दिया तो ये तार क्या होगा, ऐसे कंपन करने लगेगा। ये तार क्या होगा भाई, ऐसे जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऐसा जाएगा, फिर ऊपर आएगा, ऐसा। तो मतलब ये तार में क्या देखने को मिलेगा भाई, तो तार में देखने को मिलेगा कंपन। अब इस कंपन से क्या मिला, तो भाई ये कंपन ने फिर से ध्वनि उत्पन्न करी जो दूसरे ने सुन ली। मतलब एक खिलौना आपको, एक केस आपको समझ में आ चुका है। यहां पर क्या क्या क्वेश्चन हो सकते हैं। एक क्वेश्चन सीधे सीधे हो सकता है ध्वनि संचरण से, कि ध्वनि एक जगह से दूसरी जगह कैसे संचरित होती है, कैसे चल के जाती है। और दूसरी चीज यहां पर डिस्कस हो सकती है भाई क्या, कि ध्वनि संचरण के बीच में ये जो तार है वो एक माध्यम के तरीके से काम कर रहा है, तो ध्वनि संचरण में माध्यम की क्या आवश्यकता है, माध्यम किस प्रकार से सहायक है, ये क्वेश्चन हो सकते हैं। एंड तीन क्वेश्चन यहां पर और दिए हुए हैं, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन है, हवा में तार, हवा में तथा तार में किस प्रकार की तरंगें उत्पन्न होती है। अच्छा, यहां पे एक बात और सुनिएगा, यहां पे ये मृदु आवाज में क्यों लिखा है, ये धीरे धीरे यहां से क्यों बोल रहा है, जोर से क्यों नहीं? तो आपको ध्यान में आ गया कि अगर ये जोर से बोल देगा तो डायरेक्टली हवा में चल करके sound ट्रैवल होकर के इसके कान तक पहुंच जाएगी और इसको बाहर से ही सुनाई दे देगी, इसके अंदर से जा रही ध्वनि का तो पता ही नहीं चल पाएगा। तो इसलिए वो इतना धीरे बोलेगा कि वायु में चल करके ध्वनि ना जा पाए, मतलब वो जाए तो किससे के जरिए जाए, इसी तार के जरिए पहुंचे, ठीक है ना। अगर वायु में चल करके वही ध्वनि उसके पास तक पहुंच जाती तो भाई इसको नहीं समझ पाता कि इस तार के माध्यम से गई है, इसीलिए लिखा था। तो अब देखिए, हवा में तथा तार में किस प्रकार की तरंगें उत्पन्न होती हैं।
अगला क्वेश्चन है, दोनों प्रकार की तरंगों में एक अंतर स्पष्ट कीजिए। भाई हवा में जो चल करके गई है इसमें कैसी तरंग है, तार में से जो चल के गई है उसमें कैसी तरंग है, और उसमें अंतर लिखना है। अब ये देखिए, ये दोनों ही इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली अगर देखें, इस पैसेज के अकॉर्डिंगली अगर देखें तो पैसेज में इसके आंसर नहीं लिखे, लेकिन इस पर यह आधारित हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। राजेश और राघव के द्वारा दर्शाए गए गुणों को लिखिए। राजेश और राघव ने कौन से गुण दर्शाए, ये सब एक्सपेरिमेंट करके क्या समझा क्या सीखा, इसको आपको समझाना है। तो आइए चलिए हम जरा इनके आंसर्स की बात करते हैं। तो सबसे फर्स्ट हम बात कर लेते हैं हवा में तथा तार में कैसी तरंगें उत्पन्न हुई। तो जो हवा में तरंगें अनु आ, आ, मिलेगी वो अनुदैर्ध्य होगी और जो तार में मिलेगी वो अनुप्रस्थ होगी। ये तरंगें कैसी होती है भाई, अगर हम बात करते हैं तो या तो ये ऐसा चलेंगी या फिर कैसा चल रही होगी भाई, तो यहां पे बहुत ज्यादा घनी, फिर ये कैसी होती जाएगी तो ये दूर होते जाएंगे, फिर इसके बाद क्या होती जाएगी भाई, तो ये तरंगे फिर से घनी होती जाएंगी, फिर से कैसा होता जाएगा तो फिर से ये दूर होते जाएंगे। मतलब यहां पे समझ में आता है कि ये जो तरंगे चलती है कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन, फिर कंप्रेशन एंड फिर रेयरफैक्शन, मतलब संपीड़न विरलन संपीड़न विरलन ऐसा करके चलेगी। और दूसरी तरफ यहां पर देखने को मिल रहा है मुझे कि ये संपीड़न विरलन नहीं हो रहा भाई, ये श्रृंग और गर्त, ये जो बन रहा है ये क्या है, ये श्रृंग है, और ये जो नीचे की तरफ बन रहा है ये क्या है, ये गर्त है। दोनों में क्या डिफरेंस है अगर हम देखें तो जब ये चल रही है तरंगे तो ये तरंगों के चलते के समय यहां पर माध्यम के कण आगे पीछे गमन कर रहे हैं। माध्यम के कण जो है, मैं इसी से बना लेता हूं भाई, माध्यम के कण इसमें कैसे गमन करते हैं, आगे पीछे ऐसा वाइब्रेट हो रहे हैं, मतलब यहां से कंप्रेस किया फिर ये आगे बढ़ गया, फिर कंप्रेस किया फिर आगे बढ़ गया, फिर कंप्रेस किया फिर ये आगे बढ़ गया। तो माध्यम के कण अपनी जगह पे आगे पीछे आगे पीछे ऐसा गमन कर रहे हैं। और जो तरंग संचरण की दिशा वो भी इधर ही है, मतलब इसको ऊपर वाले को यहां पे मैं लिखता हूं, ये हमारा तरंग संचरण की दिशा और ये जो है ये है कणों की दिशा, ये जो माध्यम के जो कण हैं उनकी दिशा, कण की दिशा। तो यहां पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि कण की दिशा और माध्यम की जो तरंग संचरण की दिशा है, इन दोनों को देखें तो दोनों पैरेलल हैं एक दूसरे के। किंतु जब नीचे यहां पर बात करते हैं तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि यहां पे जो तरंग संचरण है वो तो इधर ही जा रही है, यह तरंग संचरण, किंतु माध्यम के जो कण है ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे आ रहे हैं, ठीक है ना। तो मतलब माध्यम के कणों की क्या है दिशा भाई, तो ये ऊपर नीचे की तरफ है, ये है कण की दिशा। तो अगर दोनों में मैं देख पा रहा हूं कि भाई यहां पे अगर कण की दिशा और तरंग संचरण की दिशा देखिए तो दोनों के बीच में 90 डिग्री, और यहां पे दोनों एक दूसरे के समानांतर मतलब जीरो डिग्री, ठीक है। यहां पर दोनों तरंग कैसे भाई, जीरो डिग्री, क्योंकि इधर ही तरंग संचरित हो रही है और इधर ही कणों की दिशा भी यही आगे पीछे आगे पीछे, और इसमें क्या हो रहा है भाई, इसमें ऊपर नीचे चल रहा है, ठीक है। जब लॉन्गिट्यूडनल वेव है तब कैसे चल रही है, कंप्रेशन रेयरफैक्शन, और जब साइनोसॉइडल वेव है तब चल रही है भाई कैसा, 90 डिग्री का डिफरेंस है इसके अंदर में तरंग संचरण की दिशा और कण की दिशा में, ठीक है। तो दोनों में से आपको समझ में आया होगा कि जब चलेगी किसमें, हवा में तो अनुदैर्ध्य चल रही है, और जब तार में चलेगी तो अनुप्रस्थ चलेगी। अब देखिए अनुदैर्ध्य तरंग माध्यम के कण तरंग की गमन करने की दिशा के समांतर आगे पीछे दोलन करते हैं। ये जो पहला जो बना है ये क्या है भाई, ये हमारा अनुदैर्ध्य है, और ये नीचे जो बना है ये क्या है, ये अनुप्रस्थ है, ठीक है। आगे बात करते हैं तो आगे भाई ये चीज कि अनुप्रस्थ तो जो मुझे दिख रही है नीचे, इसमें हो क्या रहा है, तो तरंगों में माध्यम के कण तरंग गमन करने की दिशा के लंबवत दोलन कर रहे हैं। इसके जो तरंग के जो कण जो जो दोलन कर रहे हैं ना, ये देखिए ऊपर नीचे की तरफ करेंगे। एक काम करता हूं, एक तो ये तरंग है, एक और मैं बना लेता हूं। एक क्षण पे ये बिंदु देखिए ये ऊपर है, तो दूसरे क्षण पे यही बिंदु नीचे होगा, फिर अगले क्षण पे ऊपर होगा, फिर अगले क्षण पे नीचे होगा, ऐसा चल रहा है। तो इसी कारण कहते हैं कि इसमें जो कण है ये कैसा चल रहा है, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे गमन कर रहा है, ठीक है भाई। तो मतलब जो इसके बीच में डिफरेंस लिखने की बात थी वो डिफरेंस भी हमने यहां पर लिख दी, ठीक है। पहले में हमने ये भी बता दिया कि हवा में कैसा चलेगा और तार में कैसे चलेगा। मतलब जो तार के माध्यम से जो आवाज गई थी वो चलेगी इस तरीके से भाई, श्रृंग और गर्त के माध्यम से, अनुप्रस्थ के माध्यम से, और अनुदैर्ध्य में जब चलेगी तो लॉन्गिट्यूडनल चलेगी भाई, वो कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन, संपीड़न और विरलन, ठीक है। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए भाई, मैं यहां पर लिख दे रहा हूं। सी मतलब क्या है, कंप्रेशन, इसका मतलब है संपीड़न। संपीड़न का मतलब क्या होता है भाई, तो एक उच्च दबाव का क्षेत्र, ये देखिए उच्च दबाव का, ये उच्च दबाव का, और ये आर मतलब क्या होता है भाई, तो इसका मतलब होता है विरलन। विरलन का मतलब क्या होता है भाई, तो निम्न दबाव का क्षेत्र, ये देखिए दूर दूर है कण, ठीक। आगे बढ़ते हैं, राजेश और राघव के द्वारा क्या गुण दर्शाए गए, तो इनके द्वारा जो गुण दर्शाया गया, पहला तो ये कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण भाई, एक साइंटिफिक एटीट्यूड, जिसके जरिए उन्हें खिलौना जैसे ही भले एक एक्सपेरिमेंट किया, लेकिन उन्हें खेल खेल में एक ऐसी चीज को समझ डाली, एक ऐसी समझ विकसित करी उन्होंने, ठीक है। अगला क्या है भाई, तो प्रयोगों द्वारा सीखना, आसपास में तालमेल और सहयोग, जो आसपास की चीजें हैं उनमें क्या क्या भाई उनने तालमेल स्थापित करी, वो तार लेकर के आया, वो कप्स ले आया, उसके अंदर में डाली वायर, धीरे धीरे बोल करके सीखा, देखा, सुना, ठीक है। तो मतलब एक बात समझ में आती है कि जो एक्सपेरिमेंट हम अपने आसपास की चीजें उपलब्ध है उनमें भी कर सकते हैं, उसको इन्होंने किया, ठीक है भाई। तो मतलब इसके तीनों प्रश्नों के उत्तर हमें अब समझ में आ चुके होंगे। हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला जो प्रश्न है वो है सेकंड, हवाई अड्डे के आसपास भवनों का निर्माण करना वर्जित होता है। जो हवाई अड्डा होता है जहां पे एरोप्लेन्स आना और जाना करते हैं, वहां पे जो बड़े भवन होते हैं उनका निर्माण मना किया जाता है। इसके बावजूद भी कुछ बिल्डर ने भवन निर्माण का कार्य प्रारंभ कर दिया। सुमिता ने जब यह देखा तो उसने आरटीआई, ठीक है, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट से जानकारियां एकत्र कर शिकायत दर्ज की तथा साथ ही संबंधित नगर निगम के कार्यालय में भी इसकी शिकायत करी। अब भाई क्या हुआ, हवाई अड्डे के पास में ऊंची बिल्डिंगें बन जाने से क्या होता है, क्या असर पड़ता है उनके स्वास्थ्य पे, क्या ऐसा कोई दिक्कत होती है कि हवाई जहाज को उड़ने में समस्या आती है, ठीक है, इन सभी के बारे में यहां से क्वेश्चंस हमसे पूछे जा सकते हैं। लेकिन सुमिता एक जिम्मेदार नागरिक के नाते सबसे फर्स्ट वो आरटीआई एक्ट के तहत जा करके पहले पता किया कि भैया नियम क्या कहता है, क्या ये जो बिल्डर वहां पे घर बना रहे हैं वो बिल्डर सही काम कर रहे हैं या फिर ये बिल्डरों द्वारा गलत काम किया जा रहा है, ठीक है। तो उसने आरटीआई एक्ट के तहत इसका पता किया कि भाई बिल्डर जो बना रहे हैं वो वैध है या अवैध। अगर उसको पता चला आरटीआई से कि भाई ये अवैध है, वहां पे नहीं बनाना चाहिए, तो इसकी शिकायत उसने जाकर के नगर निगम के कार्यालय में की, जिस पर सुनवाई हुई होगी और इस तरीके के अवैध मकान को बनने से रोका गया होगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं, किसी व्यक्ति को हवाई अड्डे के पास अपना निवास स्थान क्यों नहीं बनाना चाहिए? आखिर ऐसे क्या कारण है जिसकी वजह से ऐसे नियम बनाए गए कि भाई हवाई अड्डे के पास में मकान नहीं हो? अगला, कोई अन्य दो स्थानों के नाम बताइए जहां ध्वनि प्रदूषण होता है। अच्छा, इसे थोड़ा बहुत तो क्लियर हो गया होगा क्यों नहीं बनाना चाहिए भाई, क्योंकि ध्वनि प्रदूषण होता है। क्योंकि अगले प्रश्न में आ गया ना, दो ऐसे स्थान बता दीजिए जहां ध्वनि प्रदूषण होता है, बताएंगे भाई। उपयुक्त प्रसंग में सुमित के कौन कौन से मूल्य परिलक्षित होते हैं? ठीक है, ये सुमिता है भाई, सुमिता के कौन कौन से यहां पे मूल्य परिलक्षित हो रहे हैं, ठीक है, आइए हम करते हैं जरा बात। तो सबसे फर्स्ट की अगर हम बात करें तो हवाई अड्डे के पास में अगर घर बनेगा तो सिंपल सी बात समझिए, जब एरोप्लेन इतनी ऊपर से गुजर रही होती है तब आप नीचे देखते हैं कितनी ज्यादा नॉइज होती है, कितना ज्यादा वाइब्रेशन आता है। क्योंकि sound क्या है, sound एक कंपन है, एक वाइब्रेशन है। उस वाइब्रेशन की वजह से हमारे आ, ऐसा समझ सकते हैं हार्ट बीट्स की प्रॉब्लम्स हो सकती है, बढ़ सकती है भाई।
ठीक है। इसके साथ साथ रक्तचाप की बीमारी, मतलब बीपी की जो बीमारी कहते हैं, ब्लड प्रेशर की जो बीमारी कहते हैं, उसकी बीमारी हो सकती है, क्योंकि ये जो नॉइज आते हैं वो बहुत ज्यादा वाइब्रेशन क्रिएट करते हैं, वो वाइब्रेशन हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा नुकसानदायक है। साथ ही साथ हवाई अड्डे के पास में अगर घर होंगे तो घरों के ऊपर भी तो ये वाइब्रेशन काम करेंगे, मतलब बिल्डिंग में तो हिलेगी, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले तो एक बात समझते हैं, हवाई अड्डे के पास विमानों के आगमन प्रस्थान के कारण ध्वनि प्रदूषण होता है बहुत ज्यादा, जो बहरेपन, उच्च रक्तचाप या अन्य बीमारियों को जन्म दे सकती है। मैंने जैसा बताया हार्ट बीट एंड ऑल, ये अन्य बीमारियों के अंदर आ गया भाई, इन सबको भी प्रॉब्लम, मतलब इन सब बीमारियों का जन्मदाता हो सकती है, इसकी वजह से ऐसी बीमारियां उत्पन्न होंगी, ठीक है। आप घर बना रहे हैं, घर सुरक्षित सेफ रहने के लिए बनाई जाती हैं, और इस तरीके के अगर घर लेते हैं तो भैया वहां आपको दिक्कत हो रही है ना, ये सारे रोग उत्पन्न हो रहे हैं, तो ये बीमारियां जबरदस्ती में क्यों मोल लें हम, ठीक है। इसलिए हवाई अड्डों के पास में मकान नहीं बनाया जाता, क्योंकि बहुत तेज वाइब्रेशन आता है भाई। मैं तो इवन ये बोल रहा हूं कि जो बिल्डिंग्स होती हैं उनकी दीवारें खिड़की तक ऐसा हिलना शुरू हो जाती हैं, तो वो बिल्डिंग को आपको कमजोर कर रही है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे दो स्थान बताने थे जहां पे नॉइज होती हो बहुत ज्यादा, तो एक तो रेलवे स्टेशन के आसपास भीड़ भाड़ वाले सड़क के किनारे बने घर, रेलवे स्टेशन हो या फिर भीड़ भाड़ वाला इलाका जैसे बस स्टैंड हो गया, मार्केट हो गया, ऐसी जगहों की अगर हम बात करते हैं तो वहां पे बहुत ज्यादा नॉइज होती है। अब भाई रेलवे ट्रेन जाएगी आएगी भैया, उससे नॉइज होता ही होता है, हॉर्न बजेंगे, लोग जाएंगे आएंगे, वहां पे मार्केट सजना शुरू होंगे, ये सब क्या नॉइज का कारण ही तो है, ठीक है। आगे बात करें तो सुमित के द्वारा दर्शाए गए मूल्य क्या है? तो भाई सुमिता नहीं, वो सुमित ही था अल्टीमेटली, खैर सुमित हो या सुमिता हो, बात करते हैं हम इसके द्वारा दर्शाए गए मूल्य क्या है। तो भाई एक जिम्मेदार नागरिक है। जिम्मेदार नागरिक का मतलब क्या होता है भाई? तो उसने इसको देखा, देख करके अनदेखा नहीं किया, क्योंकि बिल्डर तो भैया अपना बना रहा है, खरीदार भी पहुंच जाते हैं भाई, खरीदार भी जागरूक नहीं होने के कारण वहां घर खरीद लेते हैं, या फिर बिल्डर बहुत सारी पॉलिसीज लेके आ जाता है, सस्ता बेचना शुरू हो जाएगा, इजीली लोग खरीद लेते हैं। लेकिन भाई जागरूकता हो तो ऐसी नहीं होगी, इसलिए ये जो सुमित है वो एक जिम्मेदार नागरिक है, वो उसने आरटीआई लगाया। भाई आरटीआई लगाने के लिए तो प्रोसेस है ना, आपको जाना पड़ेगा, फॉर्म फिल करके भेजना पड़ेगा, फिर उसके ऊपर रिस्पॉन्स आएगा। तो उसने अपनी जिम्मेदारी निभाई, नैतिक जिम्मेदारी उसने निभाई कि भाई ये सोशल जिम्मेदारी हमारी है कि हमको ऐसी काम को, ऐसी चीजों के बारे में पता करना चाहिए, और जाकर के फिर उसने नगर निगम में भी शिकायत करी। अब बिल्डर ने ऐसा थोड़ी छोड़ दिया होगा उसको, भाई उसने शिकायत करी होगी तो उसके अगेंस्ट भी बहुत सारी चीजें आई होंगी, इतना इजी तो होगा नहीं उसके लिए, बट स्टिल उसने सारे काम किए। एक सचेतता, ठीक है ना, एक चेतना है उसके अंदर कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, ये नुकसानदायक है, उसने सबके लिए इस बारे में सोचा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम जरा अगले क्वेश्चन की तरफ।
क्योंकि ये हमारा कंप्लीट हो चुका और आप समझ चुके क्या मूल जो बात थी, इसके जो मूल जड़ में जो बात थी वो थी ध्वनि प्रदूषण। और एक बात थी भाई कि ये प्रदूषण के कारण जो वाइब्रेशंस आ रहे हैं, मतलब sound है तो कंपन होगा, कंपन मतलब जो वाइब्रेशन आ रहा है उसकी वजह से होने वाली परेशानियां। अगला जो क्वेश्चन है वो है थर्ड, यहां पे है रमेश एक दिन किसी पहाड़ी स्थल पर अपने परिवार के साथ घूमने गया था, ठीक है। उसने जोर से बोला, अब पहाड़ी स्थान है, आप जोर से बोलेंगे तो देखिए क्या हुआ, उसकी छोटी बहन शिखा भी जोर से बोली। दोनों हैरान थे कि उसकी आवाज दोबारा भी सुनाई पड़ती है। भाई हिल एरियाज में ऐसा आमतौर पे होता है, आपने एक बार चिल्लाया तो दोबारा से उधर से आवाज रिपीट होकर के आती है। अब क्या हुआ तो इस तरह से उन्हें बहुत आनंद आया, वो बार बार बोल रहे थे, वो उन्होंने एक बार बोला उधर से फिर से आवाज आ रही थी, ठीक है ना। एक बार उन्होंने हेलो किया तो कई बार को उधर से आवाज आई, लेकिन देखिए इंटेंसिटी कम हो जाती। उसने क्या हेलो तो फिर उधर से आवाज आती है हेलो हेलो हेलो, ऐसा धीरे धीरे sound कम होती चली जाती। तो ये मजा तो आता ही भाई। फिर क्या हुआ, परंतु होटल आ गए और अब यहां आकर के भी फिर वही काम करो, खूब जोर जोर से चिल्ला रहे। उनको लग रहा होगा कि भैया हम कहीं बाहर घूमने आए तो यहां ऐसा ही होता है। वहां जोर जोर से बोला तो यह परिघटना नहीं हुई, वहां पर यह रिपीटेशन नहीं सुनने को मिला। रमेश ने अपने पिताजी से इसके बारे में जानकारियां प्राप्त की। फिर रमेश ने अपने पिताजी से इसके बारे में पूछा कि भाई ऐसा क्यों हुआ था, जब अपन हिल एरियाज में गए थे वहां मैं चिल्ला रहा था तो रिपीटेशन आ रहा था, यहां जब मैं बोल रहा हूं तो कुछ आवाज रिपीट हो ही नहीं रही है, ऐसा क्या है? तो भाई इसके बारे में क्वेश्चंस देखते हैं। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिध्वनि क्या है, ठीक है ना, एको क्या है। ये जो रिपीटेशन जो सुनाई दे रही थी अल्टीमेटली प्रतिध्वनि थी, ये क्या है, क्यों होती है, कब होती है, इसकी बात। अगला, होटल के कमरे में पति प्रतिध्वनि क्यों नहीं सुनाई दी? अब जो कमरे में था, जब जोर जोर से कमरे में भी चिल्ला रहे भाई, तब भी तो सुनाई देनी चाहिए ना प्रतिध्वनि को, वहां क्यों नहीं हो रही इको? वहां जब बाहर हिल एरियाज में गया तो वहां हो रही थी, यहां नहीं हो रही, ऐसा क्यों? और अगला है, रमेश के द्वारा दर्शाए गए गुणधर्म क्या है। रमेश जो है, जो इतनी सारी सवाल पूछने के लिए तैयार है अपने पिताजी के साथ में, ये जो एक्सपेरिमेंट उसने किया अपने छोटी बहन के साथ में मिलकर के, उसके पीछे के कॉन्सेप्ट को समझना चाहता है, तो उसके क्या गुणधर्म है, उसकी वैल्यूज हमको यहां पे बतानी है। तो चलिए एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रतिध्वनि का। प्रतिध्वनि एको का मतलब सिंपल सा यह होता है कि हम जो कुछ भी बोल रहे हैं ये किसी सतह से टकराए और टकरा के बाद वापस आकर के हमारी कानों पर सुनाई दे, जिसके पीछे दो कंडीशन है। हमारी सुनने की जो टाइमिंग है वो एक बटा दस सेकेंड है, और इसको लिखो तो इसको लिख सकते हो जीरो पॉइंट वन सेकेंड। मतलब हमारे ब्रेन में सुनी हुई बात सिर्फ और सिर्फ पॉइंट वन सेकेंड तक रहती है। जो कुछ हमने सुना उसका इंपैक्ट कितनी देर तक है भाई, एक बटा दस सेकेंड, पॉइंट वन सेकेंड। इसके बाद उसका इंपैक्ट खत्म हो जाता है। अगर एक बात समझिए, जो कुछ भी बोला, जैसा सपोज हेलो बोला, अब ये हेलो क्या हुआ भाई, ये हेलो क्या हुआ, तो यहाँ से बोला, ये गई इधर, और यहाँ किसी सतह से टकराने के बाद वापस से ये हेलो यहाँ आकर के सुनाई दे गई, तो इसी को क्या कहते हैं भाई, इसी को कहते हैं हम इको। हेलो बोला, वो गई, जाकर के टकराई, टकरा करके वापस आकर के सुनाई दी, तो इसको ही हम कहते हैं इको। बस बात इतनी सी होनी चाहिए कि ये पहले जो बोला गया हेलो है और ये जो दूसरी बार बोला गया हेलो है, इन दोनों के बीच में जो टाइम डिफरेंस होना चाहिए वो होना चाहिए भैया ये पॉइंट वन सेकेंड या इससे थोड़ा सा ज्यादा। बहुत ज्यादा भी करेंगे तो कुछ नहीं होगा और कम करेंगे तो भी नहीं होगा, मतलब इससे थोड़ा सा ज्यादा होना चाहिए या फिर पॉइंट वन सेकेंड ही हो, ठीक है। तो जब वो हिल एरियाज में गए थे, वहाँ जाकर के जब उसने जोर से बोला तो भाई पहाड़ों के बीच में, अब पहाड़ है सबके सब ऐसा, अब यहाँ कहीं से बोला तो यहाँ से वॉइस गई, इधर से टकराई, टकराने के बाद इसको वापस आके सुनाई पड़ गई। और भी इधर पहाड़ियाँ हो सकती है भाई, इनसे भी टकरा करके वापस आकर के सुनाई पड़ी। तो उनको बड़ा मजा आया कि भाई ऐसा जो sound है वो जा जा करके टकरा करके वापस आ रही है, मतलब वहाँ पे इको हो रहा है, प्रतिध्वनि हो रही है, ठीक है। अब इसके लिए क्या होता है कि यही बालक जब घर में आ गए, मतलब जब होटल में आ गए, वहाँ इन्होंने चिल्लाया, वहाँ इनको इको नहीं सुनाई पड़ी। तो भाई देखिए एक और कंडीशन मैं लिख दूँ कि यहाँ से यहाँ तक के बीच की जो मिनिमम दूरी है, ये मिनिमम दूरी 17.2 मीटर की होनी चाहिए एटलीस्ट, क्योंकि देखिए sound की वायु में चाल है ना, ध्वनि की चाल वायु में जनरली ये वैल्यू थोड़ी बहुत वेरिएट करती है भाई, 340 मीटर पर सेकंड में लिख रहा हूँ, कहीं पर आपको 344 में मिल जाएगा, कहीं पर आपको 346 में मिल जाएगा। ये जनरली मैं लिख रहा हूँ एट 25 डिग्री सेल्सियस, 25 डिग्री सेल्सियस पर जनरली 340 मीटर पर सेकंड के तीव्रता से sound एक जगह से दूसरी जगह पे गमन करती है, ठीक है। एक जनरल वैल्यू है, मैं आपको ये भी बता दे रहा हूँ, थोड़ा बहुत वेरिएशन आपको देखने को मिल सकता है। बट अब इस वेग से कोई चले और टाइम लगाना है उसको कितना, तो उसको टाइम लगाना है पॉइंट वन सेकेंड, ठीक है ना। तो कम से कम कितना दूरी चाहिए भाई, 17.2 मीटर, ठीक है। 340 चलना है तो कितना, कम से कम 17.2 मीटर की डिस्टेंस चाहिए। अगर मैं यहाँ पे एक छोटा सा करेक्शन लेता हूँ, मैं एक छोटा सा करेक्शन कर दे रहा हूँ, इसको मैं कर देता हूँ 44। अब एग्जैक्टली आप इसको डिवाइड करेंगे तो मिल जाएगा। कैसे भाई, तो हमें जब पता है समय, अगर हमें पता है चाल बराबर होता है क्या, दूरी बटा में समय। मुझे अगर कैलकुलेट करना भैया समय, तो समय बराबर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाता है दूरी बटा में चाल।
अब आपके सामने दूरी जो है वो हमने रखी हुई है 17.2 और नीचे कितना भाई है 344। इसको जब आप कैंसिल करेंगे, ठीक है, तो ये आएगा अपना 0.1 के आसपास, ठीक है। तो इससे हमको समझ में आता है कि भाई ये जो चलेगा है ना, और ध्वनि टकरा करके जब कानों तक आने वाली होगी तो वो हमें कितनी देर में सुनाई देनी चाहिए, लगभग 0.1 सेकंड में, तो हमें ये इको सुनाई पड़ती है। आइए जरा हम बात करते हैं। तो ये है भाई इको सुनाई देने का प्रतिध्वनि का, कि किसी परावर्तक पृष्ठ जैसे पहाड़ी से ध्वनि टकराकर वापस आने की जो प्रक्रिया है इसी को प्रतिध्वनि कहते हैं। आगे, प्रतिध्वनि सुनाई तभी पड़ती है जब परावर्तक सतह न्यूनतम 17.2 मीटर की दूरी पर हो। देखिए हमने बात करी थी यही। सामान्यतः होटलों के कमरे की लंबाई चौड़ाई इससे कम होती। अभी 17.2 मीटर बहुत बड़ी होती। अब होटल के जो कमरे होते हैं वो तो भैया मुश्किल से 10 बाई 10, 10 बाई 13 फीट की बात कर रहा हूं मैं, इतने में ही हो जाते हैं। ये तो मीटर में करीब करीब 3 गुना समझ के चल दिए। साथ ही इसमें ध्वनि अवशोषक पदार्थ भी होते हैं। अब एक होटल के कमरे हैं तो पर्दे लगे होंगे, है ना, बेड्स लगे होंगे, तो ये सब टेबल चेयर जो भी लगी हैं, तो ये सभी क्या है भाई, ये सब अवशोषक हैं। जैसे पर्दे, गद्देदार सोफे, खुरदुरे प्लास्टर, ये सभी उस कमरे में होंगे, तो ये सब अवशोषक है। यानी ध्वनि यहां पे गई और यहां पे आपने गद्देदार कोई चीज ऐसा लगा दी है, तो ये यहां से जाकर के अब रिफ्लेक्ट नहीं होगी, वही अवशोषित हो गई, वहीं के वहीं रुक गई, अब नहीं आ रही वापस, ठीक है। तो ये अवशोषित हो गई अगर, तो रिफ्लेक्शन मिलेगा नहीं, रिफ्लेक्शन मिलेगा नहीं तो एको होगा नहीं, ठीक है। आगे बढ़े तो यहां पर रमेश के द्वारा दर्शाए गए जो गुणधर्म है वो ये है कि वो एक जिज्ञासु बालक है, एक अच्छा प्रेक्षकगण तथा वैज्ञानिक व्याख्या को जानने की इच्छा रखता है। नहीं तो वो सोचता भाई ठीक है वहां हो रहा था, यहां नहीं हो रहा, छोड़ो हटाओ, घूमने आए, घूमने एंजॉय करें, या फालतू की चीजों में कहां पढ़ना। लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने क्या किया भाई, उसने अपने पिताजी से डिस्कस किया कि भाई इसके पीछे क्या कारण था, किस वजह से ये सारी चीजें हो रही थी, ठीक है। तो कुल मिलाकर के आपको यहां तक मैं समझ में आया कि किस तरीके के जो हमारे प्रश्न होंगे वो ऐसे जब केस स्टडी बेस पूछे जाएंगे, मतलब आपको एक स्टेटमेंट देने के बाद किस किस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो बाकी कोर्स कंटेंट्स के लिए क्या करते हैं भाई, तो बाकी कोर्स कंटेंट्स के लिए आप अपने सर्च बॉक्स में लिखते हैं Magnet Brains डॉट कॉम। आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होता है जहां पर आप अपने टॉप कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं। मतलब आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम से हो, CBSE Hindi medium, NTSE, olympiad, CUET, spoken English, IIT JEE, NEET, CAIIB, JAIIB, आप जिस किसी भी सेगमेंट का प्रिपरेशन कर रहे हैं जस्ट क्लिक कीजिए, आपके कोर्स कंटेंट्स ओपन हो जाते हैं।
तो जैसे ही आपने सपोज आप सीबीएसई हिंदी मीडियम से या फिर किसी और State Boards से आपने क्लिक किया, आपकी सभी क्लासेस ओपन होगी। आप अपने क्लास पे जाते हैं, जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सभी सब्जेक्ट्स ओपन हो जाते हैं। वॉच नाउ पे जैसे ही क्लिक करते हैं आपके चैप्टर्स ओपन हो जाते हैं, जहां एक ही चैप्टर के फोल्डर के अंदर उससे जुड़े हुए उसके concept videos, one shot revision, MCQs, NCERT solution, previous year question, most important question और अब तो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस भी इसमें मिल जाते हैं। जैसे उसको आप क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार आपका वीडियो प्ले हो जाता है, जिसको कहीं पर भी आप पॉज कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। और सबसे अच्छी बात भाई, नेक्स्ट वीडियो करके यहीं से आप अपने अगले वीडियो पर जा सकते हैं, मतलब भटकने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो अभी के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए भाई, क्योंकि Magnet Brains Hindi लेकर के आता है free education from class seventh to twelfth, quality content and experience teachers के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं अपने अगले सेशन में। Thanks for watching.